नमस्कार दोस्तों, सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल के ऊपर स्वागत करता हूँ। और आज एक छोटी सी न्यूज़ लेके आया हूँ, जैसा कि आप लोग पीछे थंबनेल के ऊपर देख पा रहे हैं कि जो भी कहीं ना कहीं ASSISTANT PROFESSOR का जो सपना देखते हैं, मोस्टली स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो एमएससी हो चाहे एमए हो के बाद में आप या उसके साथ में भी आप लोग नेट या जेआरएफ की कड़ी मेहनत करते हो, उसके बावजूद अपने को जो रिजल्ट चाहिए वो रिजल्ट आप लोगों को नहीं मिल पाता है। क्योंकि अपन देखते हैं कि अपनी बढ़ती बेरोजगारी के कारण से, या फिर इसका दूसरा कारण भी कह सकते हैं अपन कि जितने भी विभाग है, डिपार्टमेंट है, उनके अंदर जितनी उनकी रिक्रूटमेंट है, जितनी उनको आवश्यकता है, उतनी वैकेंसीज या भर्ती नहीं निकालते हैं। उसी का कारण है कि बेरोजगारी बढ़ती जा रही है। तो उसी का आज एक छोटी सी न्यूज़ में लेके आया हूँ। UGC का बड़ा कदम, ASSISTANT PROFESSOR बनने के लिए रास्ता हुआ आसान। ठीक है, तो UGC ने कुछ एक कदम उठाया है जिसमें कहा गया है कि जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है वो यूनिवर्सिटीज़ अपना जो डाटा है वो पब्लिक करें कि उनके पास में कितनी सीटें हैं, टोटल प्रोफेसर की वैकेंसी कितनी है उनके पास में, एसोसिएट की कितनी है और ASSISTANT की कितनी है, और उनमें से कितने पद जो हैं वो आपने भर रखे हैं और कितने ऐसे पद हैं जो अभी भी रिक्त चल रहे हैं। उसका पूरा बायोडाटा जो है, उसका पूरा डाटा जो है वो किसने मांगा है, UGC ने मांगा है। क्योंकि UGC के ये माइंड में सेट हुआ है कि ये लोग मन मर्जी अपने कर रहे हैं, गेस्ट फैकल्टी अपनी इच्छा से अपने हिसाब से रख लेते हैं या फिर अपने ही जो स्कॉलर है उनको लगा लेते हैं, तो इनकी वैकेंसीज नहीं निकालते हैं। और जैसे जैसे ऐसी कंडीशन चल रही है, इसी कारण से आज एक ऐसी कंडीशन क्रिएट हो चुकी है कि कितने ही अच्छी रैंक से आप लोगों ने नेट कर रखी है, चाहे आपने जेआरएफ कर रखी है, काफ़ी अच्छे अच्छी रैंकों से करके और आप लोग घर पे बैठे हो। आज आप किसी प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाने जाते हो, आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये के लिए आपको ऑफर दिया जाता है। अगर ये बड़ी यूनिवर्सिटी जो है, अगर वो ये वैकेंट जो पोस्टें हैं जो रियल में उनके पास में है, अगर वो जारी कर दे तो काफ़ी स्टूडेंट्स जिनका रियल में वो टैलेंट रखते हैं इस लेवल का, वो वहाँ पर अच्छे से पहुँच पाते हैं और पहुँच जाएँगे। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए आज अपन डिस्कस करते हैं, जो एक छोटी सी न्यूज़ आपके सामने लेके आया हूँ। यहाँ पर अपन देखेंगे कि ये जो न्यूज़ है उसमें दिया गया है साफ-साफ, भर्ती में आरक्षण के अनुरूप अब कैटेगरी को भी करना होगा शामिल। ठीक है, जितनी कैटेगरी है और जितना आरक्षण है उनके अकॉर्डिंग सभी यूनिवर्सिटीज़ को वैकेंसीज निकालनी पड़ेगी। किसने कहा है ये? UGC ने कहा है। यूनिवर्सिटीज और कॉलेजों को रोस्टर मतलब सूची प्रणाली के अनुसार रोस्टर प्रणाली से करनी होगी शिक्षकों की भर्ती। मतलब अभी तक कोई भी डाटा ये प्रॉपर रूप से नहीं दे रहे थे, इसलिए इनको एक डायरेक्ट इनडायरेक्ट कहें एक धमकी टाइप की दी गई है। देखो यहाँ पे अपन देखेंगे UGC ने 31 जुलाई तक पोर्टल पर रोस्टर के अनुसार रिक्त पदों की सूचना अपलोड करने के लिए दिए आदेश। इन्होंने साफ कहा है 31 जुलाई इन्होंने लास्ट इंटीमेशन दिया है कि 31 जुलाई से पहले पहले आप पूरा जो आपका ब्यौरा है वो आप साइट पे ऑनलाइन कीजिए ताकि लोग भी उसे देख सकें और यूजीसी उसका ऑब्जर्वेशन एनालिसिस कर सके। यहाँ पे अपन देखेंगे जयपुर कोटा। देश भर में यूनिवर्सिटीज और उनके संबंधित कॉलेज महाविद्यालयों में अब रोस्टर प्रणाली से शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक संस्थानों को आरक्षण के अनुरूप अपना भर्ती रोस्टर बनाना होगा कि किस कैटेगरी में कितनी सीटें उनके पास में अवेलेबल है, उनके अकॉर्डिंग ही उनको सबमिट या फिर जो कह सकते हैं अपन जो उनके कर्मचारी हैं उनकी भर्तियां हैं उनको भरनी पड़ेगी। किनके अकॉर्डिंग? आरक्षण के अकॉर्डिंग। उसी के अनुरूप भर्ती करनी होगी। यूजीसी को भरे हुए और रिक्त पदों की सूचना, कितने आपकी यूनिवर्सिटी में कॉलेज में आपके पद भरे हुए हैं और कितने आपके पास में अभी भी रिक्त हैं, उन सभी की सूचना जो है वो 31 जुलाई 2024 तक ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से भेजनी होगी। यूनिवर्सिटीज और कॉलेज का पोर्टल पर यह जानकारी भी देनी होगी कि कितने पद रिक्त हैं, अभी तक पदों पर भर्ती क्यों नहीं की, ये कारण भी मांगा है इन्होंने। सबसे बड़ी बात है कि आपने अब तक भर्ती क्यों नहीं की, कब से आपकी भर्तियां वैकेंट चल रही है, लास्ट भर्ती आपने कब ली थी, ठीक है ना। मतलब इस ये पूरी न्यूज़ जो है वो कहीं ना कहीं स्टूडेंट के हित में है कि अगर ऐसी प्रणाली लागू हो तो सभी कैंडिडेट जो कहीं ना कहीं बेचारा इतनी मेहनत करके, इतनी हार्ड मेहनत करके, आप लोगों को पता भी है कि यूजीसी और सीएसआईआर नेट कितना टफ पेपर पड़ता है और कितनी मेहनत करते हैं, और इतनी मेहनत करने के बावजूद उनको जो नेट जेआरएफ मिलती है उसका उनको डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोई बेनिफिट नहीं मिलता है, क्योंकि वैकेंसीज आती ही नहीं है तो वो करेंगे क्या। लास्ट में घूम फिर के कहाँ पे आना पड़ता है, बीएड करना पड़ता है, वहीं फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की वैकेंसीज आती है, ठीक है। और क्या प्रयास किए, ठीक है ना, क्या प्रयास किए जा रहे हैं आपने भर्ती भरने के लिए, जो रिक्त पद आपके पास में है अभी तक क्यों नहीं भरे और आपने कौन से प्रयास किए हैं, वो सभी डाटा आपको भेजने होंगे। यूजीसी के इस प्रपत्र के बाद राज्य सरकार की स्टेट यूनिवर्सिटीज कॉलेज सहित निजी यूनिवर्सिटीज में भी हलचल शुरू हो गई है। सभी को प्रॉब्लम तो होगी अगर ये मांगी है तो। कारण है कि प्रदेश की अधिकतर यूनिवर्सिटीज में रोस्टर नहीं बने हैं, कैटेगरीज के अकॉर्डिंग उनके पास में फैकल्टीज नहीं है, ये सबसे बड़ी उनको टेंशन है, ठीक है। दरअसल विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के सचिव मनीष जोशी की ओर से हाल ही एक सर्कुलर जारी किया गया है, जिसमें यूजीसी के सभी निजी एवं राजकीय विश्वविद्यालय और उनसे संबंधित महाविद्यालयों को निर्देश दिए गए हैं कि उच्च शैक्षणिक संस्थानों को आरक्षण के अनुरूप भर्ती रोस्टर बनाना होगा, उसी के अनुरूप जल्द भर्ती करनी होगी। ये देखो यहाँ कितनी अच्छी लाइन कही है, उन्हीं के अकॉर्डिंग ही जल्दी ही भर्ती करनी होगी। इसका मतलब काफ़ी बड़ी भर्तियां हैं, उनके आने की संभावनाएं रहती है। तो जिन कैंडिडेट ने नेट जेआरएफ पास किया है उनके लिए थोड़ा सा एक अपन कह सकते हैं अच्छी अपॉर्चुनिटीज आ सकती है। सभी भर्तियों और वह रोस्टर का निर्धारण विश्वविद्यालय के एक्ट के अनुरूप किया जाना है। यूजीसी को भरे हुए और रिक्त पदों की सूचना इकतीस जुलाई तक ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से भेजनी होगी। यूजीसी ने अपने सर्कुलर में स्पष्ट किया है कि रोस्टर में सामान्य एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के साथ पीडब्ल्यूडी कैटेगरी को भी शामिल करना होगा। सभी जितनी भी कैटेगरीज हैं उन सभी कैटेगरीज के अकॉर्डिंग ही आपको भर्ती लेनी होगी और वैकेंसीज निकालनी ही पड़ेगी आपको। ये है नियम। कौन से कौन से नियम यहाँ पे अपन देखेंगे फैक्ट फाइल में। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ कितनी है? तेरह है। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ कितनी है? तिरपन है। प्राइवेट कॉलेज कितने हैं? अठारह सौ सत्तानवे। यहाँ पर अपन देखेंगे टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पंद्रह सौ, गवर्नमेंट कॉलेज कितने हैं? पाँच सौ सत्तावन। यूजीसी के नियम जो है वहाँ देखेंगे, यूजीसी नियमानुसार स्टूडेंट टीचर अनुपात न्यूनतम एक पे दस होना जरूरी है, मतलब दस बच्चों पर एक टीचर का होना जरूरी है यूजीसी नॉर्म्स के अनुसार। हर विषय में न्यूनतम तीन सहायक आचार्य, ठीक है ना, न्यूनतम हर विषय में किसी भी एक विषय में क्या-क्या होना चाहिए वो देखो अब आप। न्यूनतम तीन सहायक आचार्य होने चाहिए, ASSISTANT PROFESSOR होने चाहिए, दो एसोसिएट प्रोफेसर होने चाहिए और एक प्रोफेसर होना चाहिए। किसी भी एक विषय में, चाहे बोटनी लो, चाहे जूलॉजी लो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, सभी के ऊपर कितना स्टाफ होना चाहिए? तीन, दो, पाँच और एक छः स्टाफ डायरेक्ट होना चाहिए। तीन असिस्टेंट, दो एसोसिएट और एक प्रोफेसर के पद की स्टाफ की नियुक्ति की जानी चाहिए। ये तो इनके नियम है, ठीक है। नियमानुसार एक भर्ती के पैनल व मेरिट की वैधता छः महीने से अधिक नहीं हो, उसके पश्चात रिक्त पदों पर नए आवेदन व पैनल बनाए जाए। ये क्या करते हैं कि पीछे जो वैकेंसी रह जाती है, फिलअप नहीं होती है, उसको कई वर्षों तक लटका के रखते हैं। जो अपन बैकलॉग की बात करते हैं, बैकलॉग में भी लोग, जैसे आरपीएससी के परसों अपन एक न्यूज़ बनाई थी, उसमें देखा था, एक न्यूज़ आई थी, तो उसमें भी यही देखा कि आरपीएससी के पीछे की जो बैकलॉग चल रहे हैं ASSISTANT PROFESSOR के, एससी एसटी के जो कैंडिडेट्स हैं, उनकी जो सीटें बैकलॉग में पड़ी है अभी, उनको वो आगे नहीं लेके आ रहे, वो बैकलॉग में ही उनको छोड़ रखा है। अगर वो सीट फिलअप की होती तो शायद एससी एसटी की सीट सब वो बढ़ जाती, तो शायद किसी बच्चे का बेनिफिट हो जाता। भर्ती प्रक्रिया में स्क्रूटिनी के बाद पैनल इंटरव्यू ए पी आई के माध्यम से मेरिट तैयार की जाएगी। भर्ती यूजीसी रेगुलेशन 2018 के अनुरूप ही की गई हो, शैक्षणिक स्टाफ की पीएचडी या नेट कंपलसरी हो। जो अपन जानते हैं 2019 में जारी किया था एक पत्र, ठीक है। यूजीसी ने 2019 में एक प्रपत्र जारी किया था जिसमें रोस्टर प्रणाली के तहत पद भरने के निर्देश दिए गए थे, लेकिन यूजीसी के पत्र की पालना नहीं की गई। अब यूजीसी ने सख्त कार्रवाई की हिदायत हिदायत देते हुए रोस्टर प्रणाली की पालना करने के निर्देश दिए हैं कि आपको ऐसे ही भर्ती करनी पड़ेगी, आपके पास में कोई ऑप्शन नहीं है। अगर रियल में ये प्रणाली लागू होती है तो मैं कह रहा हूँ जल्द ही बहुत अच्छी भर्तियाँ सभी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भर्तियाँ जो है वो आने वाली हैं और हो सकता है कई स्टूडेंट्स के, कई मेरे साथी, कई मेरे सीनियर्स के सपने हैं वो साकार होने वाले हैं। तो एक छोटी सी न्यूज़ थी, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी और अपने फ्रेंड्स तक ये न्यूज़ ज़रूर शेयर कीजिए। और कैसा लगा आप लोगों को न्यूज़ सुनकर, और काफ़ी अच्छी एक्साइटिंग न्यूज़ है ये, तो आज का आप लोग रेस्पॉन्स ज़रूर देके जाइए कैसा लगा आपको। आज के लिए अपनी छोटी सी न्यूज़ थी, कंप्लीट होती है। Thank you guys.